दोस्तों आज हम बात करेंगे कि कीटो ने कीटो डायेट ने मेरी जिंदगी कैसे बदल दी दो साल पहले मैं बहुत जादा काम में अपने वेस्ट थी और पेरियो मेनुपॉस और मेनुपॉस जैसी चीजे बॉड़ी को हेट कर रही थी में बजाए इसके कि मैंने पूरी जिंदगी एक्सराइस की जिम किया डायेट का खयाल रखा कभी लोग कितना खाते हैं मैंने कोई चीजे नहीं खाई उसके बावजूद भी अचानक मैंने पाया कि मेरा थाइरोइड बहुत जादा थाइरोइड निकल आया फिर थाइरोइड कि एंघेट कि दोटाइड मेरे साथ क्या हो रहा है बहुत सारी चीजें हो गई थी और मैं दो स्कुष कपे GOD चल भी नहीं पाती थि अचानक सा मेरा पैर भी मूड गया मैंने का यह सब क्या हो रहा है मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था मुझे नीन बी नहीं आती थी और सोती थी भी जल्दी उट जाती थी ये सारी चीजों में मैंने अचानक देखा मेरा जो है 27 से 28 किलो मेरा वेट बढ़ गया और मैं हो गई 95 केजी तो खुद को वो नहीं फील होता था मगर बढ़ते जा रहा था मेरे स्किन भी ऐसी हो गई थी डल और सब कुछ सूजा हुआ फेस अल्टिमेटली मेरा हर दूसरे दिन सूजा हुआ होता था पैरों में सूजन हुआ करती थी और मुझे लगा यह सब मेरे साथ क्या हो रहा है क्योंकि मेरी ऐसी कोई लाइफस्टाइल नहीं थी अचानक मुझे कीटो का मैं धूनने लगी इंटरनेट पे वीडियो में यूट्यूब पे मुझे डौक्टर एरिक बरक के वीडियो नजर आयों और फिर मैंने जो कीटो वीडियो को खंगाला जो उस डायेट को खंगाला और फॉलो करना शुरू किया चुक히 मैं डॉक्टर हुँ तो उसके साथ साथ ही मैंने वीतामिन्स को भी देखना शुरू किया धिली formats को भी देखना शुरू किया और फिर diploma भी किया लेकिन जब मैंने ये डाएट शुरू किया उसके साथ मुझे जो जो चीजे लगी कि इन चीजों की कमी हो सकती है वो पूरी हेल्थ वापस आ गई छे महीने के अंदर मेरे 25-26 किलो वॉजन कम हो गया जो मसल्स इतना जिम करके भी मैं जुन्दगी पर बनाने पाई अब जब मैं वह फास्टिंग वरकाउट करने लगे जो मेरे मसल्स में कट आने लगे और मुझ में इतनी ओरजा आ गई कि मैं अभी देखे आभी भी मैने नहीं ठाया है मेने कलभी नहीं खाय मैंने संडे शाम को खाया है मैंने जब भूक में लगते मैंने चलो फास्ट करो इस प्रोलांग फास्टिंग से तो हेल्प मिलती है अब इसले बता रहे हैं क्योंकि सप्टेबर में दो साल होने वाले हैं मुझे कीटो में जाकर इसके इलावा मेरी मा के भी कीटो ने कैसी मदद की एक दिन आपको ज़रूर बताओंगी कीटो भले हैं याप यूट्यूब वीडियो और यूट्यूबर को देख के शुरू कीजिए खाने को देख के शुरू किजिए इंडियन हैं वेज हैं नॉन वेज हैं धेर सारी मेरी वेबसाइट पे भी आप जा सकते हैं www.keto.co.in तो मुझे कोई ऐसे ग्रीड अमबिशन की वज़े से मैं यह नहीं शुरू किया लेकिन जो फाइदा मुझे हुआ जबकि मैं डॉक्टर हूं मैं पढ़ी लिखी हूं अवेर वेक्ती हूं अक्टिव वेक्ती हूं उसके यह इतने क्रूशल पीरिड में आपकी हेल्थ कितनी खराब हो सकती है तो मान लीजे मेरी बात आपका यह वेट इस तरह से तभी बढ़ता है जबके आपके अंदर बहुत सारे इंबालेंस हो जाते हैं और वेट लॉस कैलरी जीन कैलरी आउट मेरा वीडियो देख लीज़ वैसे नहीं होता है वेट लॉस बहुत हार्मोनल होता है तो उन सब को ठीक करते करते इस डाय डायट बहुत ही बड़ा माजिक है आपके लाइफ में तो अगर आपको भी इस तरह की परिशानिया है तो मुझे कमेंट में बताईए मुझे कांटाट कीजे या इनिशली मैं आ है क्योंकि 33 किलो के ओपर वेट लॉस करने जाएंगे तो स्किन बहुत लूस भी हो सकती है क्योंकि अब मेरा एज 52 है तो इसलिए धीरे धीरे अब मैं जा रही हूं मेरी चॉइस है पर लेकिन आप जिस तरह से अगर आप जाते रहोगे ना तो मैंने देखा है देखते किलो तक वेट कम किया है पर उतना वेट कम करने के भी अपने साइड इफेक्ट है जैसे लूस के नौर वो इसलिए उसके कुछ स्टेप्स है तो अगर आगे उतना बढ़ेंगे आप तो मैं हूँ आपके साथ as a consultant मगर कीटो अगर शुरू करना है तो देर मत कीजिए जो मैं करने से कुछ नहीं होगा जैसे आप कीटो छोड़ो दोगे आपके दस किलो फिर वापस आ जाएंगे तो सोच समझ कर निरने लीजे मगर लीजिए आज मैं कुछ भी नहीं लगाती लेकिन मेरे स्किन इतनी ग्लो होती है मुझ में इतनी ताकद है इतनी फूर्ती है मेरे मसल इसको शेप आने लगा जो जिन्दगी पर जिम करने के बाद नहीं आया मैं ठकती ही नहीं और मैं बीमारी नहीं होती टच वुड दो साल में मुझे कोई सर्दी खासी वाइरल कुछ नहीं हुआ है वरना सालो साल जिन्दगी में मैंने ऐजी लिया है हम पीक लॉक्स यह वो बता रहे हैं मेरे जैसे हजारों यूटूबर्स आपको बताएंगे कि केटों ने उनकी कैसी जिन्दगी बताईती है नमस्कार